किसानों ने प्रदेश सरकार की धान खरीदी की नीति की खोली पोल, कलेक्टर को ज्ञापन सौंपकर व्यवस्था दुरुस्त करने की रखी गई मांग। किसान नेता योगेश तिवारी के नेतृत्व में किसानों ने कलेक्टर को सौंपा ज्ञापन, परेशानियों से कराया अवगत। प्रदेश सरकार के धान खरीदी की गलत नीतियों के विरोध में किसान नेता योगेश तिवारी के नेतृत्व में क्षेत्र के किसानों ने मंगलवार को राज्यपाल के नाम कलेक्टर भास्कर विलाप संदीपान को ज्ञापन सौंपा। कलेक्टर को सौंपा गया ज्ञापन में किसान नेता और किसानों ने राज्य सरकार के धान खरीदी की नीति की गई और उनकी पोल खोलकर रख दी, जहां उन्होंने कलेक्टर को अवगत कराया कि प्रदेश सरकार की धान खरीदी की गलत नीतियों के कारण किसान व सोसाइटी के कर्मचारी काफी परेशान हैं। एक ओर जहां सत्तर प्रतिशत किसानों को बारदाना का भुगतान नहीं हुआ है, वहीं दूसरी ओर शॉर्टेज के कारण सेवा सहकारी समितियों की आर्थिक स्थिति दिनों दिन खराब होती जा रही है। कर्मचारियों को कई महीनों से तनख्वाह नहीं मिल पा रही है। उसके बावजूद प्रदेश सरकार समितियों की आर्थिक स्थिति को सुधारने, धान का उठाव, शॉर्टेज समेत अन्य समस्याओं के निराकरण को लेकर गंभीर नहीं है। खरीदी केंद्रों में इलेक्ट्रॉनिक कांटा से धान की तोल अनिवार्य किए जाने की मांग प्रमुख रूप से रखी गई। खरीदी केंद्रों को शॉर्टेज की क्षतिपूर्ति दे सरकार। योगेश तिवारी ने बताया कि शासन की गलत नीति के चलते प्रदेश के उपार्जन केंद्रों में धान सड़ते हुए पड़ा हुआ है। धान में सूखत व वर्षा से सड़ने के कारण जो कमी आई है, उसका प्रावधान कर सोसाइटियों को क्षतिपूर्ति की राशि मुहैया कराए जाने की मांग की गई। खरीदी की नीति के उपसार अनुसार उपार्जन केंद्रों में धान की आवार बफर लिमिट से ज्यादा आती है और उसे बहत्तर घंटे में उठाए जाने की अनिवार्यता है, लेकिन उक्त नीति का पालन नहीं होने के कारण ही धान में भारी शॉर्टेज आ रहा है, जिसकी जिम्मेदारी शासन को नहीं लेनी चाहिए। बारदाने की राशि का शीघ्र भुगतान करें सरकार। किसानों नेता ने बताया कि खरीफ वर्ष 2020 और 21 में धान खरीदी के समय किसानों द्वारा दिए गए बारदाने की राशि अभी तक नहीं मिली। राशि का भुगतान अति शीघ्र कराया जाए। खरीफ वर्ष 2019 और 20 एवं 20-21 में धान खरीदी के लिए शासकीय उचित मूल्य की दुकानों के लिए एक गए बारदानों की राशि का भुगतान अभी तक नहीं किया गया, जिसके शीघ्र भुगतान की मांग की गई है। एक नवंबर से शुरू हो धान की खरीदी। किसानों ने इस वर्ष धान खरीदी एक नवंबर से आवश्यक रूप से प्रारंभ किए जाने और कांग्रेस के वायदे के अनुसार विगत दो वर्षों के लंबित धान के बोनस का भुगतान तत्काल किए जाने की मांग की गई है। पुनर्गठन पश्चात अस्तित्व में आई नवीन सोसाइटी तथा अन्य समितियों में कार्यरत कर्मचारियों को कई महीनों से वेतन अपर्याप्त है, जिसे तत्काल भुगतान के लिए जाने की मांग की गई है।
हम लोग आए हैं किसानों की धान खरीदने के नीतियों में कुछ फेरबदल करे सरकार करके आज राज्यपाल के नाम से कलेक्टर को हम लोगों ने ज्ञापन सौंपा है। हमारी पहली मांग है किसानों की धान इलेक्ट्रॉनिक कांटा से तौले जाना चाहिए और जो भी खरीदी हो इलेक्ट्रॉनिक कांटा से तौल के खरीदी होनी चाहिए। दूसरी मांग है किसानों का बारदाना का पैसा तीन साल से नहीं मिला है, फिर से भी बारदाना की किल्लत आएगी, दूसरी मांग है। तीसरी मांग है कि किसानों का धान हमेशा एक नवंबर से खरीदने की सरकार घोषणा करती, फिर वो दिसंबर की बात कर रही है। किसानों की धान की कटाई शुरू हो गई, किसान धान बेचना चाह रहे हैं, लोग कर्ज से लदे हुए हैं, कैसा करें। उसके अलावा सोसाइटी में जो धान का जो बराबर उठाव नहीं होने के कारण से आज भी धान सड़ते हुए पड़ा है और सोसाइटियों से रिकवरी, गवर्नमेंट रिकवरी कर रही है, सोसाइटी वालों को वेतन नहीं मिल पा रहा है। सभी मांगों को लेकर हम लोगों ने ज्ञापन दिया है कि ये नीतियों में फेरबदल करे और सभी सोसाइटियों को भी राहत दें और किसानों को भी उनके बारदानों का पैसा समय में दें।
ठीक, thank you, thank you.